जिला मिर्जापूर तैसिल की खास कबर मिर्जापूर छेत के कट्रा कोतवाली छेतर के बरोधा गाउं में विवाहिता खोतो दिन तक भूखा प्यासा रखकर उसकी निर्मम पिटाए करके अच्छेत होने के बाद कमरे में बंद करने के मामले में पोलिस ने पती राहुल राजकुमारी के खिलाब देरात मामला दर्च किया जिस वक्त मामला दर्च किया जा रहा था उसे दुरान पोलिस शौकी के सिपाही के माद्यम से आरोपी पिता पुत्र को ठाने में रुक्षत किया गया दो बच्चों की मा बीभा तीसरे दिन भी अस्पताल में भरती है ज कामले में दहेज उत्पड़न और महिला उत्पड़न समेथ भारती दंड संगिता की धारा 308, 342, 354, 495, 506 और दहेज प्रतिशेत अधनियमता की धारा 3 और 4 लगाए गए बिटिया के करीप 6 बर्स पूर बिवाह करने वाले पड़री थाना छेत्र के पस्या डगमक पुर्नि निवासी राम भचन यह दिन देखना पड़ेगा, यह कभी सोचा भी नहीं था, 11 माई को बिटिया की पिटाई करके कमरे में बंद किये जाने की सूचना उसके पड़ोसियों से मिली, अपने इस दारों के साथ जब बिटिया की ससुराल पहुंचे तोहां ताला बन था, पहर से अस्पिताल में भरती कराया गया, इसके बाद पीता, बरोधा पुलिशों की कट्रा को तवाली और अस्पिताल की बीच चपकर लगाता रहा, बुद्वार की रात करीम 9 बजी बरते दबाओ के चलते प्रातमी की दर्च की गई, इस दरान पुलिस नहीं राशक में पती राहुल ससुर अज्जे को छोड़ दिया, अस्पिताल में भरती बीवाईता ने उपने उत्पड़न के दास्ता सुनाती हुए, कहा कि दो दिन से मुझे खाना नहीं दिया गया था, घर के लोग खुद खाना बना कर खाकर उसे बंद करके चले जाते थे, दस तारीक की और जो समाज में नजीर बने और बहु किसी को जालम का शिकार बनाते हुए, इसे लोगों को सजा आवस से मिलने चाहिए, जिला मेर्जा पूर तैसिल चुनार से भी रचीव शायद आलम के खास कबर। आवस मेरे सास मेरा नचय चाप रहे थी, मुझे नदगा करके भगा रह थे लोगुझे बहुत मारे थे पटक पटक, दो घंटा तक मारे थे, तो सजिले बीहुंस पर हो गय तो कहां पि आपको बंद किये थे, कितने दिन से खाना नहीं खाए थे आपको? हम जे पीवास करेते हो तो खाना हम नहीं दिए आपको दो दिना से भी ना खाए है विदा कमरे के अंदर बंद किये थे टाला आपको? तो क्या चाहती है आप? पर दो क्या चाहती है किया है है कि नरुपा जहन जूल मखावती है उनकितोब के ताजारेजी उनकित मचालू करें